असलाम अलेकूम एंड वैलकम टो इंफो टैक मैं हुशायान सिद्धी की और मैं आज आपको सिखाऊंगा कि हम शॉटकट फॉल्डर की किस तरहां से शॉटकी किरियेट कर सकते हैं बहुत ही जादा असान है वीडियो को लास्ट तक देखिएगा आपकी समझ में आ जाएगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टिटोरियल सबसे पहले हमें क्या करना है जिस फॉल्डर की हमें शॉटकी बनानी है उसका हम निकाल लेंगे यहां से शॉटकट जैसे फॉर इजएमपल मैं इस फॉल्डर का बनाना चाहता हूं तो मैंने क्या करा राइट क्लिक करा और सेंट टू डेक्स्टॉप किरियेट शॉटकट अगर आपको नहीं पता शॉटकट और कॉपी में क्या डिफ्रेंस होता है तो इसको भी मैंने वीडियो बनाई वी है आप लोग लाजमी देख लीजिए ठीक है अच्छा यह बने हेंकिया हमारे पास शॉटक अब इसकी शॉटकि कैसे बनाईगे इस पर करेंगे हम राइट क्लिक राइट क्लिक करने के बाद यहां पर हमारे पास ऑप्शन होता है लास्ट में प्रмеंपर्परटीज को प्रॉबर्टीज तो देखें यहां पर लिख वहा और Control के साथ Command मिल रही है, Alter की ठीक है, अब मैं यहाँ पर कोई भी Alphabet दे सकता हूं, जैसे Ctrl-Alter-X स्वाई या, यह जो Short की है, यह हम Simple नहीं बना सकते हैं, जैसे Copy की हुथी, Control के साथ कोई भी Alphabet इसके साथ हमें या तो Altarrakukan क्ञूल या कंट्रूल आल्टर या Ctrl Shift या Shift literally इस सवा से दो कमांड के साथ है मिलाना पिए जैसिए faster मैं चाहता हूंँ मुझे Ctrl shift के साथ Ctrl Shift X मैं सहता हूं अ चाहिता हूंAdam Ctrl Shift b मिलाना पड़े younger अगर मैं कhrता हूं Ctrl Shift B तो क्या हो यह फूल्डर ऑपन हो जाए ठीक है मैंने किया इसको अपलाए ओके चेक करते हैं कंट्रोल शिफ्ट बी जैसी मैंने कंट्रोल शिफ्ट बी किया मेरे पास फूल्डर ऑपन हो गया ठीक है तो उमीद करता हूँ यह चोटी सी ट्रिक आप लोग के समझ आ गई होगी और काफी हलपफुल रहेगी आप लोग के लिए इसकी प्रैक्टिस कीजिए और मुझे बताईएगा कि यह आपको पता थी या नहीं पता थी यह ट्रिक आज के लिए इतना ही मुझे दीजिए इजाज़त अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में नए टॉपिक के साथ जब तक के लिए अल्लाहाफेश